हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों आज हम goa trip का एक परफेक्ट प्लान देखने वाले हैं। दोस्तों आज हम देखेंगे कि हम गोवा किस तरह जा सकते हैं, गोवा में हमें कहाँ कहाँ रुकना है, गोवा में खाने पीने के लिए हमें क्या मिलेगा, गोवा में हमें कहाँ कहाँ घूमना है और कैसे घूमना है, और गोवा का trip हमें कब प्लान करना है और हमारा गोवा का trip में कितना बजट लग सकता है। इन सब प्लान के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों गोवा हमारा दो पार्ट में डिवाइड हुआ है, फर्स्ट है North GOA और सेकंड है SOUTH GOA। दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन माइंड में यह आता है कि हमें North GOA घूमना चाहिए या SOUTH GOA घूमना चाहिए। दोस्तों अगर आपका बजट कम है तो आपको North GOA और SOUTH GOA दोनों में से सिर्फ एक ही रीजन घूमना चाहिए। दोस्तों अगर आपके पास बजट अच्छा है तो आप दोनों घूम सकते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं हमारा North Goa and SOUTH Goa में बेसिक डिफरेंस क्या है। दोस्तों अगर आप पार्टी से दोस्तों के साथ एंजॉय करना चाहते हो तो आपके लिए बेस्ट है North GOA। लेकिन अगर आप एक साइलेंट प्लेस चाहते हो जहां आप आपके खुद के साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हो तो आपके लिए बेटर है SOUTH GOA। लेकिन आपको ये याद रखना है कि SOUTH GOA घूमने के लिए आपके पास बजट काफ़ी अच्छा होना चाहिए। दोस्तों अब हम देखते हैं कि गोवा जाने का बेस्ट टाइम कौन सा होता है। दोस्तों नवंबर, दिसंबर और जनवरी, ये तीन मंथ यहाँ पीक मंथ होते हैं और यहाँ हम इन तीन मंथ में आपको बहुत ज़्यादा भीड़ देखने मिलती है और इन तीन मंथ में आपका बजट भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होगा। तो बेटर यही रहेगा कि आप इन तीन मंथ में आप गोवा का प्लान ना करें। समर के मई और जून में भी आप गोवा का प्लान मत करना, क्योंकि गोवा में समर में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। दोस्तों मेरे रिसर्च के अकॉर्डिंग गोवा विजिट करने का बेस्ट टाइम जो होता है वो होता है सितंबर, अक्टूबर या फिर फरवरी और मार्च। दोस्तों इन चार मंथ में आपको गोवा की trip भी काफ़ी अच्छे से आप एंजॉय कर सकते हो और आपका बजट भी आपको यहाँ पे काफ़ी कम ही लगेगा। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि हमें गोवा किस तरह से जाना है। दोस्तों अगर आपको फ्लाइट से आना है तो आप वास्को दा गामा आ सकते हो। दोस्तों वास्को दा गामा एयरपोर्ट आपको SOUTH GOA में आता है, तो आप यहाँ पे फ्लाइट से आप गोवा आ सकते हो। दोस्तों अगर आप ट्रेन से आते हो तो आपके पास दो ऑप्शन है। अगर आप SOUTH GOA घूमना चाहते हो तो आपको आना पड़ेगा मडगांव या फिर वास्को दा गामा, और अगर आपको North GOA घूमना है तो आपको उतरना पड़ेगा थिविम रेलवे स्टेशन जो North GOA में पड़ता है। तो आप यहाँ पे उतर के आप North GOA एक्सप्लोर कर सकते हो। दोस्तों मेरा सजेशन ये रहेगा कि आपको North GOA ही घूमना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा माहौल देखने को मिलेगा और यहाँ के बीचेस भी काफ़ी खूबसूरत है। तो आप SOUTH GOA के कंपेरिजन आपका यहाँ पे North GOA काफ़ी अच्छे से घूम सकते हो, वो भी आपका SOUTH GOA के कंपेरिजन आपका बजट भी यहाँ पे कम लगेगा। दोस्तों अभी हम North GOA के थिविम रेलवे स्टेशन पर आ चुके हैं। दोस्तों गोवा में अगर आप पर्सनल गाड़ी करके घूमते हो तो आपको यहाँ पे घूमने में काफ़ी आसानी हो जाती है। दोस्तों आप यहाँ पर एक Bike और स्कूटी हायर कर सकते हो और अगर आपकी फैमिली है तो आप यहाँ पर एक Car भी हायर कर सकते हो। तो आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ सकता है कि आपको यहाँ पे गोवा में गाड़ी क्यों हायर करनी है। दोस्तों गोवा एक काफ़ी महंगी स्टेट है और यहाँ पर आप गाड़ी हायर करके travel करते हो तो आपका बजट काफ़ी कम लगता है। दोस्तों अगर आप गोवा में एक स्कूटी हायर करते हो तो आपको वन डे का चार्ज ऑलमोस्ट थ्री फिफ्टी के अराउंड पड़ता है दोस्तों, गोवा में स्कूटी का टाइम स्लॉट जो होता है वो होता है इवनिंग के छः पीएम से सेकंड डे के छः पीएम तक होता है। दोस्तों, इस तरह से आपका चार्ज लेते हैं। दोस्तों, गोवा में आपको एयरपोर्ट के बाहर, रेलवे स्टेशन के बाहर और बस स्टैंड के बाहर काफ़ी सारे ब्रोकर मिल जाते हैं। वहाँ से आप गाड़ी तीन चार दिन के लिए आप हायर कर सकते हो। दोस्तों, गाड़ी हायर करने के लिए आपके पास एक प्रॉपर ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। और दोस्तों, आपको यहाँ पर याद रखना है कि आप जब ड्राइविंग करेंगे तो आप डबल सीट से ज़्यादा आप मेंबर आप गाड़ी पर आप नहीं बैठा सकते। दोस्तों, यहाँ पर ये अलाउ भी नहीं है। दोस्तों, आपको याद रखना है कि गोवा में ट्रैवलिंग के रूल्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, तो आपको यहाँ पे कोई भी ट्रैवलिंग का रूल्स नहीं तोड़ना है। दोस्तों, हम गोवा में उतरने के बाद सबसे पहले हम आएंगे Calnguate Beach, जो North GOA का एक फेमस लोकेशन है। यहाँ पर हम हमारे रुकने की व्यवस्था भी हम यहीं पे करेंगे। दोस्तों, आपको यहाँ पर एसी और नॉन एसी बहुत होटल आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। दोस्तों, अगर आप ऑफ सीजन यहाँ पे आते हो तो आपको एसी का होटल लगभग हज़ार से पंद्रह सौ में और नॉन एसी लगभग आपको सात सौ से हज़ार के बीच आपको मिल जाते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर खाने पीने की, तो आप अगर आप यहाँ पे एक ऑफ सीजन में आते हो तो आपको यहाँ पर एक थाली का प्राइस लगभग एक सौ पचास रुपये के आसपास लगता है। और दोस्तों, अगर आप यहाँ पर विंटर में आ रहे हो तो आपको वही थाली का प्राइस आपको तीन सौ से तीन सौ पचास रुपये तक देना पड़ सकता है। और दोस्तों, इसी तरह से अगर आप यहाँ पे विंटर में आ रहे हो तो आपको यहाँ पे होटल के प्राइस भी आपको डबल देने पड़ते हैं। दोस्तों, इसलिए मैंने आपको कहा था कि आपको यहाँ पे गोवा में विंटर में आपको यहाँ पे अवॉइड करना चाहिए। दोस्तों, आपको यहाँ पर वेज और नॉन वेज दोनों तरह का खाना आपको मिल जाता है, तो आपको यहाँ पे खाने पीने की कोई भी परेशानी नहीं होगी। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि हमें गोवा में कहाँ कहाँ पर घूमना है। दोस्तों, गोवा में हमारा पहला सबसे पॉपुलर डेस्टिनेशन है Calnguate Beach. दोस्तों, आप यहाँ पर काफ़ी सारी स्पोर्ट एक्टिविटीज़ कर सकते हो, जैसे पैराग्लाइडिंग, मोटर राइडिंग एक्सेट्रा। दोस्तों, इस बीच पे आपको फॉरेनर भी काफ़ी ज़्यादा देखने मिलते हैं और फॉरेनर भी यहीं पे रूम लेके रहते हैं। दोस्तों, आपको यहाँ पे पूरे दिन में आप यहाँ पे कभी भी आ सकते हो। दोस्तों, यहाँ पे यहाँ पे आइए और आप यहाँ पे आराम से अपना पूरा दिन आप यहाँ पे स्पेंड कर सकते हो। दोस्तों, गोवा में हमारा सेकंड लोकेशन है बागा बीच। दोस्तों, ये बीच Calnguate Beach से दो किलोमीटर के डिस्टेंस पर है। दोस्तों, ये लोकेशन स्पेशली स्पेशल है काफ़ी अच्छी फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी के लिए। दोस्तों, स्पेशल यहाँ पर लोग फोटोग्राफी करने के लिए ज़्यादा लोग आते हैं। इस तरह से आप यहाँ पे बागा बीच भी अच्छी तरह से आप घूम सकते हो। दोस्तों, हमारा गोवा में जो थर्ड लोकेशन है वो है Condolim Beach. दोस्तों, ये बीच भी काफ़ी खूबसूरत है और लोग यहाँ पे स्पेशली देखने आते हैं सनसेट के लिए। दोस्तों, आप भी यहाँ पे इवनिंग में आ सकते हो और सनसेट का आप यहाँ पे काफ़ी तरह से एंजॉय कर सकते हो। दोस्तों, आप शायद कब से ये इंतजार कर रहे होंगे कि मैं गोवा के पब और नाइट पार्टीज़ के बारे में आपको कब बताऊंगा। तो चलो पहले आप इसके बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों, Calnguate से एक किलोमीटर के डिस्टेंस पर यहाँ पर है टीटूस लाइन। दोस्तों, ये एक काफ़ी पॉपुलर पब है। दोस्तों, यहाँ पर कैसीनो आपको देखने को मिलते हैं, डांसिंग क्लब आपको देखने को मिलते हैं और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे होती रहती है। अगर आप एक बैचलर हैं तो आप यहाँ पर एंजॉय कर सकते हो, लेकिन अगर आप फैमिली के साथ यहाँ पर आ रहे हो तो आपको टीटूस लाइन पब से दूर ही रहना होगा। दोस्तों, गोवा में हमारा जो नेक्स्ट लोकेशन एक्सप्लोर करने के लिए वो है Aghoda फोर्ट। दोस्तों, Aghoda फोर्ट Calnguate Beach से लगभग 10 से 12 किलोमीटर के डिस्टेंस पर है। यहाँ पर ये ब्रिटिश के ज़माने का बना हुआ एक फोर्ट है, तो आप ये फोर्ट को काफ़ी अच्छी तरह से आप एक्सप्लोर कर सकते हो। दोस्तों, Aghoda फोर्ट से तीन किलोमीटर के डिस्टेंस पर है यहाँ पर सेंक्यूरियम बीच। दोस्तों, ये बीच स्पेशली स्पेशल है यहाँ पर सनसेट देखने के लिए और फोटोग्राफी करने के लिए, तो आप भी इस बीच पर आके फोटोग्राफी आप कर सकते हो।
दोस्तों, इस वीडियो में हमने सिर्फ North GOA के पॉपुलर लोकेशंस कवर किए हैं। अगर आपको SOUTH GOA के लोकेशन भी देखने हैं तो दोस्तों इसलिए मैं एक SOUTH GOA का भी स्पेशल वीडियो बना दूंगा, क्योंकि अगर मैं इसमें SOUTH GOA कवर करता हूं तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। दोस्तों, SOUTH GOA का सबसे पॉपुलर लोकेशन जो है वो है दूधसागर वाटरफॉल। दोस्तों, यहाँ पे इस लोकेशन में इंडिया से नहीं तो फॉरेन से भी काफ़ी लोग विजिट करने के लिए आते हैं। दोस्तों, जब मैं SOUTH GOA का वीडियो बनाऊंगा तब मैं आपको दूधसागर वाटरफॉल के बारे में भी डिटेल में इंफॉर्मेशन दे दूंगा।
दोस्तों, यह प्लान यूज़ करके आप आपकी North GOA की ट्रिप बेहतरीन तरीके से कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे मेरे पर्सनल इंस्टाग्राम अकाउंट पर मैसेज कर सकते हो और आप इस वीडियो के नीचे भी कमेंट करके मुझे आपका क्वेश्चन आप पूछ सकते हो। दोस्तों, हमारा जो नेक्स्ट वीडियो होने वाला है वो होने वाला है तिरुपति बालाजी का। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना दोस्तों, क्योंकि ऐसे बहुत सारे ट्रैवलिंग प्लान्स और लाइव लोकेशन ब्लॉग इस चैनल पे आने वाले हैं। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। चलो बाय।